प्रडाम आजा रहे हम सब तो चिन्ता में पढ़ गे थे के आप अभी तक हिए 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 मैं गंगा पुत्र के पास गया था अर्जुन के होते हुए युधिष्ठिर को बंदी बनाना संभव नहीं लगता है कुमार अर्जुन को मुझ पर छोड़िया चारे मैं भी परुश्राम शिश्य हूं अंगराज और गंगा पुत्र भी परुश्राम शिश्य हैं मुझे तुम्हारी वीरता पसंदे नहीं है किन्तु अर्जुन फिर भी अर्जुनी है विराट युद में स्वयम तुम उसके बाणों का स्वाद चक चुके हो तब तो आम यहाँ चल कर आत्म समर्पन कर देना चाहिए अचारे अंगराज की बाद है तो विचार नहीं आचारे गंधार नरेश मैं प्रधान सेनपदी से क्षमा चाहता हूं एक बात याद रहे कि आप सब के सब युद्धा मेरे पक्ष में युद्कर रहे हैं यदि मेरे शिवर में अहम से अहम टकराता रहा तब तो मेरी पराजय निश्यत है इसलिए मैं आप सब लोगों से प्रार्थना करता हूँ कि अपने अहम को मेरे हितों पर अधिमान न दीजिए और मैं गुरु शिरेश्ट से इस विशय में सहमत हूँ कि जब तक हम अरजुन को युद्धिष्ठिर से दूर करने में सफल नहीं हो जाते तब तक युद्धिष्ठिर को बंदी बनाना संभव नहीं इसलिए मैं आप सब लोगों से ये पूछना चाहता हूँ कि अरजुन को युद्धिष्ठिर से दूर करने का महत्वपूर्ण कारे किसे सोंब जाए मैं तो ये कार्या कर नहीं सकता मित्र क्योंकि इसमें मुझे अरजुन से भागने का नाटक करना पड़ेगा और मैं तो भागने का नाटक भी नहीं कर सकता गुरुदेव मेरे विचार में इस कारे के लिए हमें त्रिगर्थ देश के प्रमुक से सहता लेनी चाहिए इस कारे के लिए युवराज दुर्योधन और प्रधान सेनापती को मेरे शिवर में आने का कश्ट उठाने की तो अभशकता ही नहीं थी हे आचार्य अरजुन को लड़कारने का आर्थ मृत्यों के अतरित कुछ हो ही नहीं सकता किन्तु हम हस्तिनापूर के पक्ष में युद्ध करने आये हैं इसलिए हम दोनों भाई अरजुन के हाथों अपने मृत्यों स्विकार करते हैं दुख केवल इसका है कि ये कहने आप स्वय में हाथ अकाए यदि आपका द्वारपाल भी हम तक आपका यह संदेश पहुंचा देता तब भी हमने अपना जीवन आपको भेट कर दिया होता कि इतिहास सदैव तुम्हारी गिनिती महावीरों में करेगा मित और आज तुम्हें दुर्योधन के साथ साथ हस्तिनपुर को ही अपना रेणी बना लिया है हम शबत लेते हैं कि रण भूमी से यदि हम लोटे तो अर्जुनवद के परशात लोटेंगे और यदि हम अर्जुनवद न कर पाए तो फिर हमारे शब आएंगे महाभारा